तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel Samrat academy में। तो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर आप क्लास टेंथ में हैं और 2022 board exam की तैयारी कर रहे हैं, अगर इस वीडियो पे आपने क्लिक किया है तो बिल्कुल आप स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इसमें मैं आप लोगों का जो मानव नेत्र से संबंधित जो चैप्टर है साइंस का, उसका पूरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताने वाला हूँ। उससे एक जो क्वेश्चन बताऊंगा, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। अगर उससे क्वेश्चन आता है तो उसी के अंतर्गत आएगा, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। और आपने ये तैयार कर लिया तो समझ लीजिए कि उस चैप्टर के एकदम आप हीरो हैं, समझ लीजिए कि टारगेट हम लोग का 95 परसेंट का है, ठीक है। और बिल्कुल उसी के बिहाफ पे तैयारी हम करा रहा हूँ अच्छे तरीके से, ठीक है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड भी अच्छे से तैयार कर पाएँ। वो मैं महत्वपूर्ण प्रश्न बताऊँगा जो कि 2022 board exam में सबसे ज़्यादा चांसेस होंगे आने का। देखिए, पहला प्रश्न मैं यहाँ से स्टार्ट करने जा रहा हूँ। जो भी प्रश्न बताऊँगा इसको हंड्रेड परसेंट एकदम याद कर लीजिएगा, ठीक है। मजाक वाली बात नहीं है, जो मैं बात कह रहा हूँ सीरियस कह रहा हूँ, ठीक है। इन सभी प्रश्नों को याद करके जाना है आप लोगों को। देखिए, पहला प्रश्न है कि सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तुओं को सुस्पष्ट क्यों नहीं देख पाते। कह रहा है कि अगर कोई सामान्य नेत्र वाला मनुष्य है, ठीक है, अगर उसे 25 सेंटीमीटर से अगर निकट वस्तु रख दिया जाए तो उस वस्तु को वह स्पष्ट क्यों नहीं देख पाता है, ठीक है। क्या कारण होता है कि स्पष्ट 25 सेंटीमीटर की अगर नज़दीक रहेगा वस्तु तो वो मनुष्य को स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, क्यों नहीं दिखाई देती है, यही पूछ रहा है हमसे। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो देखिए, लिखना आपको कैसे है, लिखा है कि सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तुओं को सुस्पष्ट नहीं देख पाती क्योंकि 25 सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तुओं से आने वाली प्रकाश की किरण नेत्र के रेटिना पर उचित प्रकार से फोकस नहीं हो पाती। 25 सेंटीमीटर से अगर नज़दीक रहेगी वस्तु तो हमारे नेत्र पर जो उस वस्तु का फोकस रहेगा वो स्पष्ट नहीं आ पाएगा हमारे रेटिना पर, जिस कारण वस्तु का क्या होता है, धुंधला प्रतिबिंब बनता है और वह सुस्पष्ट नहीं दिखाई देती है। सबको मालूम है भाई कि जो भी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है हमारे रेटिना पर बनता है। 25 सेंटीमीटर से अगर नज़दीक वस्तु को रख दिया जाए तो प्रकाश की किरण जब वस्तु से हमारी आंखों पर पड़ती हैं, ठीक है, तो क्या होता है, वह रेटिना पर उनका स्पष्ट प्रतिबिंब नहीं बना पाती है, इसलिए हमें धुंधला प्रतिबिंब बनता है, वहाँ पे धुंधला दिखाई देता है, इसलिए वह स्पष्ट दिखाई नहीं दे, दे पाता है 25 सेंटीमीटर से नज़दीक वस्तु जो भी रखी होती है। तो यही प्रश्न अब इसमें करने वाली क्या बात है, ये तो आपको याद हो गया तुरंत। क्या सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तुओं को सुस्पष्ट क्यों नहीं देख पाता, तो यही कारण है, इस कारण से वजह से नहीं देख पाता है। तो हमको तो नहीं लगता है कि अब इस प्रश्न में आप लोगों को कुछ बताने की ज़रूरत है, ठीक है। सारा चीज़ आपके डाटा क्लियर है और कंसेप्ट भी आप लोगों को क्लियर हो गया कि 25 सेंटीमीटर से अगर नज़दीक वस्तु रहेगी, ठीक है, तो वस्तुओं से आने वाली जो प्रकाश की किरण नेत्र के रेटिना, रेटिना पर क्या करती है, सुस्पष्ट रूप से प्रतिबिंब नहीं बना पाती है, मतलब प्रतिबिंब धुंधला बनाती है, इसलिए हम उसको सुस्पष्ट रूप से नहीं देख पाते हैं। बात खत्म, इतना ही आपको लिखना है। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर पहला क्लियर हो गया होगा, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अब याद करने की क्या जरूरत है, याद हो ही गया होगा आप लोगों को, इतना भी बड़ा क्वेश्चन नहीं कि आप याद नहीं कर पाओगे, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर दूसरा, प्रश्न नंबर दूसरा है कि नेत्र की समंजन क्षमता से क्या अभिप्राय है। आपसे पूछेगा कि नेत्र की समंजन क्षमता से आप क्या समझते हैं, नेत्र की समंजन क्षमता किसे कहते हैं वो बताइए। यही तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि नेत्र की समंजन क्षमता से क्या अभिप्राय है। तो आइए जानते हैं समंजन क्षमता क्या होती है। तो नेत्र की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित करके निकट तथा दूरस्थ वस्तुओं को फोकसित कर लेता है। भाई हमारा जो समंजन क्षमता होता है, जैसे समंजन क्षमता, समंजन क्षमता की वजह से ये आप समझ सकते हैं कि जैसे आप अपनी आंखों, जैसे आंख आपका है, ठीक है, तो अगर देखिए अगर नज़दीक वस्तु लेकर आएंगे ना तो हमें देखिए जैसे ये पेन है ना, देखिए कैमरा के पास जा रहा है ना, यहाँ पे नहीं कर रहा है उसे फोकस, आपके नेत्र के पास अगर अचानक से लेके आया ना तो आप इसको स्पष्ट रूप से देख नहीं पाएंगे, लेकिन कुछ सेकंड बाद आपका समंजन क्षमता उस पर बनी रह जाएगी और इसको आप स्पष्ट रूप से देख पाओगे। इसी तरह कोई वस्तु अगर तेज़ी से दूर जा रही है तो आप उसको स्पष्ट रूप से नहीं देख पाओगे, लेकिन जाके दूर अगर स्थिर हो जाएगी तो धीरे धीरे आप उस वस्तु को आराम से देखने लगोगे। तो यही चीज़ तो समंजन क्षमता कहलाती है कि नेत्र की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को क्या करता है, समायोजित करके निकट हो या तो दूरस्थ हो उस वस्तु को फोकसित कर लेता है, ठीक है, फोकसित कर लेता है, वही आपका क्या कहलाता है, समंजन क्षमता कहलाता है। तो नेत्र की समंजन क्षमता आपको मालूम चल गई होगी कि क्या होता है, ठीक है, क्लियर ना। जैसे यही मतलब इस पेन के बारे में बात करूं, अगर तेजी से आपके आंखों के पास ले जाऊंगा तो क्या आप देख पाएंगे? तुरंत स्पष्ट रूप से नहीं देख पाएंगे। आप कुछ सेकंड बाद तब इसको आराम से देख पाएंगे, मतलब आपकी समंजन क्षमता इसको क्या सुस्पष्ट रूप से देख लेगी कुछ सेकंड बाद, ठीक है। तो यही क्षमता है, उसको देखने की क्षमता ये हमारा समंजन क्षमता कहलाती है। बात खत्म। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर दूसरा भी अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। चलिए प्रश्न नंबर दूसरा हो गया, प्रश्न नंबर तीसरे की तरफ बढ़ चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर तीसरा बहुत ही प्यारा प्रश्न है कि निकट दृष्टि दोष निवारण हेतु किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है। अगर आपके नेत्र में निकट दृष्टि दोष आ जाता है, क्या है निकट दृष्टि दोष, अगर आपके नेत्र में निकट दृष्टि दोष है तो उसके निवारण के लिए आप किस प्रकार के लेंस का प्रयोग करोगे? तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों उचित फोकस दूरी के अवतल लेंस का, किसका? अवतल लेंस का। अगर आपके आंखों में निकट दृष्टि दोष है तो निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए हमें अवतल लेंस का प्रयोग करना पड़ेगा, उचित फोकस का, उचित फोकस दूरी का अवतल लेंस का प्रयोग करना पड़ेगा। यह प्रश्न आपको याद होना चाहिए, निकट अवतल दर अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं अगर निकट दृष्टि दोष आपकी आंखों में है तो, ठीक है। तो आई होप आपको ये प्रश्न बहुत ही सिंपल है, एक लाइन का है, आपको याद हो गया होगा, ठीक है।
बढ़ेंगे हम प्रश्न नंबर चौथे की तरफ। ये तो निकट दृष्टि दोष था ना, अब दूर दृष्टि, कि अगर आपकी आंखों में दूर दृष्टि दूर करने के लिए चश्मे में किस प्रकार के लेंस का प्रयोग करना होगा, मगर आपकी आंखों में अगर दूर दृष्टि दोष आ जाता है तो किस लेंस का यूज़ करेंगे? तो भाई निकट दृष्टि के लिए अवतल लेंस, तो दूर दृष्टि के लिए क्या उत्तल लेंस। देखिए दू ऊ का मात्रा आ रहा है ना, तो उसी से आप ट्रिक बना लीजिए कि दू, दू मतलब उत्तल लेंस। अगर दूर, दूर दृष्टि दोष आपके आंखों में है तो आप किस लेंस का यूज़ करोगे? उत्तल लेंस का। अगर निकट दृष्टि दोष आपकी आंखों में है तो उसके निवारण के लिए किस लेंस का यूज़ करोगे? अवतल लेंस का। तो यहाँ से भाई प्रश्न बनता है, क्लियरली आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। बहुविकल्प में भी बन जाता है और ल-, लघुत्तरी में भी बन जाता है और अति लघुत्तरी में भी बन जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ तक क्वेश्चन नंबर फोर तक अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर तक क्लियर हो गया ना। क्वेश्चन नंबर फाइव, अब क्वेश्चन नंबर फाइव है कि दृष्टि दोष क्या है। बहुत ही पॉपुलर प्रश्न, बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, बहुत बार, कि दृष्टि दोष क्या है, इसके प्रकार लिखिए। तो आइए जानते हैं दृष्टि दोष क्या होता है। तो लिख, देखिए लिखा है कि जब नेत्र में प्रतिबिंब रेटिना के आगे या पीछे बनता है, ध्यान से सुनिएगा, जब नेत्र में क्या प्रतिबिंब, जब नेत्र में प्रतिबिंब रेटिना के आगे या पीछे बनता है तब वस्तु स्पष्ट नजर नहीं आती। अगर रेटिना के आगे बन रहा है या रेटिना के पीछे तो समझ लीजिए कि वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देगी, एकदम डायरेक्ट रेटिना पर बनेगा तभी जाके वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। तो वही चीज़ है कि जब नेत्र में प्रतिबिंब रेटिना के आगे या पीछे बनता है तब वस्तु स्पष्ट नजर नहीं आती है। यह स्थिति तब उत्पन्न होती है जब नेत्र की क्या समंजन क्षमता, अभी जान गए होंगे आप लोग किसे कहते हैं, जब नेत्र की समंजन क्षमता प्रतिबिंब को रेटिना पर बनाने के लिए कम हो जाती है या पूर्णतः समाप्त हो जाती है। जब हमारी आंखों का समंजन क्षमता पूर्णतः अगर समाप्त हो जाएगी, पूर्णतः कम हो जाएगी, तभी यह स्थिति आती है कि रेटिना पर किसी का प्रतिबिंब आगे बनता है या पीछे बनता है, रेटिना पर नहीं बन पाता है। कब? जब हमारे नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाती है तो, या नष्ट हो जाती है तो, या पूर्णतः समाप्त हो जाती है। इसी को दृष्टि दोष कहते हैं। यह दो प्रकार का होता है मेरे प्यारे विद्यार्थी। अब तो क्लियर हो गया ना दृष्टि दोष किसे कहते हैं। तो बिल्कुल कि भाई जब नेत्र में प्रतिबिंब रेटिना के आगे या पीछे बनता है, यह स्थिति तभी सम-, देखिए जब कोई भी प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनेगा या पीछे बनेगा, ठीक है, जब भी कोई प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनेगा या पीछे बनेगा तो वह सुस्पष्ट रूप से स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं दे पाएगी। क्यों नहीं दिखाई दे पाएगी? क्योंकि हमारे आंखों का जो समंजन क्षमता बिल्कुल कम हो जाती है, इसीलिए यह कारण होता है कि वो आगे बनता है या पीछे बनता है, ठीक है। इसी को हम दृष्टि दोष कहते हैं। क्या बोलते हैं? दृष्टि दोष कहते हैं। और यह दो प्रकार का होता है, पहला निकट दृष्टि दोष और दूसरा दूर दृष्टि दोष। अब निकट दृष्टि दोष किसे कहते हैं ये भी प्रश्न आता है, और दूर दृष्टि दोष ये भी प्रश्न आता है, तो इसे भी मैं आगे क्लियर कर रहा हूँ। लेकिन फिलहाल दृष्टि दोष पूछा है कि दृष्टि दोष किसे कहते हैं, इसके प्रकार। तो दृष्टि दोष आपने जान गया, इस दो प्रकार के होता है, पहला निकट दृष्टि दोष, दूसरा दूर दृष्टि दोष होता है। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर पांचवा यहाँ तक जो प्रश्न पूछा था क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर फाइव क्लियर हो गया ना, प्रश्न नंबर सिक्स की तरफ बढ़ चलते हैं।
चलिए देखिए प्रश्न नंबर सिक्स। अब प्रश्न नंबर सिक्स क्या बोल रहा है कि दूर दृष्टि दोष क्या है। कहा ना कि पूछ, पूछता है प्रश्न कि दूर दृष्टि दोष क्या है और इस दोष को दूर करने के लिए क्या करना होगा। अगर आपकी आंखों में दूर दृष्टि दोष है तो क्या है और इस दोष को दूर करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो यहाँ से प्रश्न बहुत ही ज़्यादा आईएमपी प्रश्न बन जाता है प्रश्न, ठीक है। तो यहाँ पे सभी प्रश्न तैयार करके जाना आपको। देखिए आइए जानते हैं दूरदृष्टि दोष क्या आता है। इस दोष से पीड़ित व्यक्ति को दूर की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती हैं। अब देखिए दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि अगर आपकी आंखों में यह दोष है तो आप दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देख सकते हैं, परंतु निकट की वस्तुओं को स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। अगर आपकी आंखों में दूर दृष्टि दोष है तो दूर की वस्तुओं को आप स्पष्ट देख सकते हैं, लेकिन निकट की दृष्टियों को आप स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं दे सकती हैं, ठीक है। और इस दोष के निवारण के लिए हम किसका, उत्तल लेंस का भी ट्रिक बताया ना, तो दू, दू मतलब उत्तल लेंस। अगर दूर दृष्टि दोष है तो उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि दूरदृष्टि दोष किसे कहते हैं। दूरदृष्टि दोष उसे कहते हैं कि अगर इस दोष से अगर कोई पीड़ित व्यक्ति है तो उसको दूर की वस्तु तो स्पष्ट दिखाई देती है, परंतु निकट की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। और इस दोष के निवारण के लिए हम उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। बस क्लियर, आपको समझ में आ गया होगा कि दूरदृष्टि दोष किसे कहते हैं, ठीक है। चलिए दूरदृष्टि दोष समझ में आ गया। तो अब आइए निकट दृष्टि दोष, कि निकट दृष्टि दोष से आप क्या समझते हैं, इस दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं। बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी प्रश्न है, या तो निकट दृष्टि दोगा या तो दूर, दोनों में से एक देगा जरूर, ठीक है। तो आइए जान लेते हैं निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को पास की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं, परंतु अधिक दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती हैं। और इस दोष के निवारण के लिए हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। जस्ट उसका उल्टा, निकट दृष्टि दोष अगर किसी मनुष्य में रहेगा तो निकट की वस्तु तो उसको स्पष्ट दिखाई देगी, परंतु दूर की वस्तु उसको स्पष्ट नहीं दिखाई देगी, ठीक है। देखिए क्या लिखा है, निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को पास की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, परंतु दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती है। और इस दोष के निवारण के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, अवतल लेंस का, क्योंकि भाई दूर दृष्टि के लिए उत्तल लेंस तो निकट दृष्टि के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करेंगे। बात खत्म। तो यहाँ तक मैंने प्रश्न सात, मात्र सात ही प्रश्न अगर आप तैयार करके जाते हैं तो भाई ये आपका जो मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार है, इसके सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूरा टोटली करके आ जाओगे। बहुविकल्पीय प्रश्न भी बता दूंगा, इसके न्यूमेरिकल आता वो भी बता दूंगा, सारे चीज़ के लिए, मतलब यह चैप्टर आपके पूरे हाथ में हो जाएगा, ठीक है। कहीं से भी क्वेश्चन पूछेगा आप तुरंत फटाफटा जवाब दोगे। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा और आपको वीडियो भी अच्छी लगी होगी। वीडियो मेरे प्यारे विद्यार्थियों अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।